कॉल कीजिए हमारे नमबर्स पर क्यूंकि भारत के प्रसिद जोतिश समराड काले जादू के माहिर हर समस्या का समाधान 35 मिनट में घर बैठे गैरेंटी के साथ काम करवाएं आपकी समस्या चाहे कोई भी हो मन चाहा प्यार पाना हो वशी करण करवाना हो लव मैरेज करनी हो या फिर सौतन दुश्मन से चुटकारा पाना हो विदेश में जाना हो या फिर लौटरी का नमबर निकलवाना हो जी हाँ निराश भाई बेहन अवश्य संपर्क करें फ्री सेवा है फ्री समाधान वाटसप भी कर सकते हैं ओनली वन कॉल केंग चेंज यूर लाइफ बाबा खान बंगाली जी का खुला चैलेंज कॉल लगाईए प्लस 919779735158 पे जी हाँ उनका दूसा नमबर है प्लस 91987681940 आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप किसी को अपने प्यार में पागल कर सकते हैं जी हाँ वशीकरण का तुरंत उपाए जानने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें प्यार में पागल करना चाहते हैं तो ये वशीकरण का उपाए जरूर करें दोस् व्यक्ति के हिसाब से ही अपना जीवन मोडने लगता है और आपको बता दें कि जो व्यक्ति प्रेम में पड़ता है वो हमेशा प्रेम को पाने के लिए कुछ ना कुछ करता ही रहता है अब आपको बता दें कि कुछ ऐसे वशीकरण के उपाएं हैं जो अगर आप करते हैं तो आप जिसे भी अपने वश में करना चाहें, वो आपके वश में हो जाता है, दोस्तों कई बार आपने ऐसा सुना होगा कि अधिकांच पुरुष पहला प्रेमी बनना चाहते हैं, वो नहीं चाहते कि आपके जीवन में आखरी में उनका नंबर आए, लेकिन वहीं कुछ वश में करना चाहते हैं, तो सच बात तो यह है कि आपके पास एक निश्चित व्यक्ति होना चाहिए, जिस व्यक्ति के साथ आप रिष्टे में रहना चाहते हैं, जो प्रमारिक रोप से आपको उतना चाहता हो जितना आप उसे चाहते हैं, वो व्यक्ति वास्तव में वो हो सकता है जो आपके मन में हो लेकिन ये पूरी तरह से कोई और भी हो सकता है ये मंत्र संभो परिणाम देता है शुक्रवार को जब चंद्रमा नए और पूर्ण के बीच में होता है तो आपको क्या करना है कि मीठे बादाम के तेल का अभिशेक करना है और इसे डिनर प्लेट में आपको बीच में रखना है आपको गुलाब के फूल की पंखुडियां लेनी है लाल और गुलाबी घड़ी की दिशा में आपको इसे उसी डिनर प्लेट में रख देना है और उसके बाद आपको मुम्बत्ती जलानी है और कहना है जिस तरह से मैं भावुक और रोमैंटिक प्यार की इच्छा रखता हूँ या रखती हूँ कही न कही मेरे लिए एक perfect partner भी वही चाहता है जो भी वो है मैं उसे बुलाता हूँ मेरे पास आओ हम एक दूसरे के साथ खुश रहें यूनिवर्स मेरे इस दिव्य प्रेम को मेरे पास ले आओ दोस्तों आपको बता दें कि इस तरह के वशीकरण से आपके जीवन में आपका संभावित प्रेम ज़रूर आ जाएगा आप जिसे प्रेम करते हैं या जो आपसे प्रेम करता होगा वो आपके जीवन में स्वयम आ जाएगा एक बात और आपको बता दें दोस्तों कि जो व्यक्ति लालची होता है वो खुद को लाचार दिखा कर आपके सामने कमजोर दिखने का प्रतीत करता है उसके सामने हाथ जोड़ कर जो भी आदमी बने वो मूर्ख होता है इसलिए जो व्यक्ति सच्चा होता है उस व्यक्ति को सच के माध्यम से वशीकरण करना उसी का लाब होता है दोस्तों इन तमाम बातों को कहने का मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति से आप प्यार करते हैं तो सबसे पहले जानिए कि वो व्यक्ति आपको पसंद करता है या किसी कारण से आपके आगे पीछे घूम रहा है अगर वो किसी कारण की वज़े से लगा होगा तो उसके उपर ये वशीकरण की विधी कारे नहीं करेगी दोस्तों अगर वो व्यक्ति आपसे सच में प्रेम करता होगा तो ये वशीकरण की विधी उसके उपर तुरंत काम करेगी अगर आपका बॉइफरेंड आपसे रूट गया आप उसे मनाना चाहते हैं तो आपको ये उपाई करना होगा दोस्तों इसके लिए आप अपने बाए हाथ की नाखून को काट लें और उसके बाद उन नाखूनों को जला कर उनका पाउडर बना लें और उसके बाद आपको इस मंतर का जाप करना है और उस नाखून में आपको यानि की जो नाखून का पाउडर आपने बनाया था उसमें आपको मिलाना है थोड़ा सा गंगा जल और इसके बाद इसे आपको अपने प्रेमी के घर में छिड़क देना है दोस्तों इससे आपका प्रेमी या आपका वोई फ्रेंड आपकी जिंदगी में फिर से आ जाएगा अगर आप अपने प्रेमी को प्यार में पागल बनाना चाहते हैं तो सुबह नहाद होकर साप सुथरे कपड़े पहन कर इस मंतर का जाप करें ध्यान रखें जब भी आप इस मंतर का जाप करें तो वो स्थान एकदम शान्ती पून होना चाहिए शोर गुल वाले इलाके में इस मंतर का जाप बिलकुल ना करें आपको सफलता नहीं मिलेगी मंतर जाप से पहले माता पारवती का चित्र अपने सामने रखें और मंतर को 51 बार पढ़िए इससे आपका प्रेमी आपके प्रेम में पागल बन जाएगा तो दोस्तों मंतर क्या है ये जानने के लिए हमारे नंबर पर कॉल लगाईए हमारे नंबर आपको वीडियो की स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे इस नंबर पर आप तुरंत कॉल लगाईए और पूछिए कि क्या है ये मंतर बाबा खान बंगाली जी का खुला चैलेंज। कॉल लगाईए प्लस 919779735158 पे। उनका दूसरा नमबर है प्लस 919876819440